तो मैं बनाऊंगी आज ग्रेवी वाली बिंडी नॉर्मन बिंडी खा खा करके बोर हो गए तो आज हम ट्राय करेंगे बेशन ग्रेवी वाली बिंडी तो हमने आप पे 200 ग्राम बिंडी लिया है जिसको अच्छे से पहले पानी से धुल लेना फिस साफ कपड़े से पोश लेन बिंडी को उसके बाद में हम बिंडी के जो मुंडी है और पीछे का हिस्सा काट देंगे थोड़ा-थोड़ा फिरम बिंडी के दो टुक्ड़े अगर बिंडी बढ़े तो तीन टुक्ड़े कर लेंगे इस तरीके से बिंडी हम काट लेंगे सारे बिंडी को उसके बाद में तेर दालें गड़ाय को गरम करेंगे उसमें तीन बड़े शमच तेर डालेंगे इसमें बिंडी को फ्राइब तक बिंडी को बीच पीच में चलाते रहेंगे थाकि बिंडी चारो तरफ से अच्छे से फ्राइब हो जाएं अब देख सकते हैं निजिस को आप देख सकते हैं बिंडी का कला से चेंज हो गया है बिंडी को फ्राइब हो चुकी है अब मादें फ्राइब तक प्लेट में निकाल लेंगे एक प्लेट के पाउड़ा स्मिर्च लिया हैं और मैंने यहां पूरी एक निए उस, कषमीर ले लाल मिर्च पौडर है। अब देख सकते हैं मसाला मीक्स हो चुका है यहां पे में ले रही हूँ एक टमाटर जिसका में बनाऊंगी पेष्ट अब तो अब दो लोगों के लिए विए अब अगर ज्यादा बना लेगी जो प्राइ में तेल बचा हुआ तो इसमें डाला है जीरा जीरा तरकने लगे हरी ऑचेटा को डालेंगे मिक्स कर लेंगे है तो यहां पे प्याज फ्राइ हो चुका है अब हम इसमें डाल देंगे जो मसाला तयार के था उसको डाल देंगे मसाली को अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर चलाते विए इसको भूनेंगे बेसन है बेसन का पकना बहुत ज़रूरी है यहां पर एक मिनट तक ढख करके इसको बेसन को पका लेते हैं एक दम सुलोंच पर बेसन में थोड़ा सा पालें डाल दिया था कि नीची से जले न तो यहां पर बेसन अच्छे से भून चुका है यहां पर मैं डाल देते हूं अब जो टमाटर का प्योरी बनाया वह था उसको डाल देंगे यहां पर और उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट तक ढख करके टमाटर की प्योरी को भी पकाना जरूरी है यह तो टमाटर भी कच्छा रह रहा है कि मैं डाल देते हूं यहां पर एक चमश नमक मिक्स कर लेंगे कि यहां पर मैं एक ग्लास पानी डाल रहे हूं कि ग्रेवी बनानी के लिए थोड़ा सा पानी ज्यादा डाला है ताकि इसको पकाना भी है ना यहां पर मैं धक करके तीन-चार मिट तक आप इसे छोड़ दीजिए पकने के लिए इस तरीके से पानी डाल दी एक वाल आ जाए कि यहां पर गैस को स्लो कर देंगे और चोड़ देंगे तीन-चार मिट पक जाए अच्छे से बीसान सारी मसाले यहां पर पक चुका है यहां पर मैं डाल देती हूं बिंडी को भी डाल करके यहां पर दो-तीन दुर तक पका लें कि आप देख सकते हैं कि पक रही है हमारी बिंडी हो गया समय वेड़ी है खाने के लिए बिंडी आप देख सकते हैं कितना अच्छा टेक्च्चर और कलर दोनों आया है सब्जी का मैं इसमें डाल देते हूं थोड़ा साहरा दनिया और इसको अब एक प्लेट में निकाल ले करें नदी चाहरा है जरूर बनाई ग्रेवी वाली विंडी बहुत अच्छी लगती है कि अब पर आपकिन पर अब बहुत है